कल्पना हॉल में बैठी साथ कब निभाओंगी साथ्या देख रही होती है जिसमें कोकी बहु रहम जी के लिए आलो के पराठी बनाती है लेकिन काशी कुकर में इसे आलो निकाल कर खाली कुकर गैस पर चढ़ा दीती है तब ही एपिसोड खत्म हो जाता है और कल्पना कहती है हाई हाई मेरे तो मोई मोई हो गया अब कैसे बता चलेगा कि कुकर फटा या कोई पिटा खेर आलो के पराठी का नाम सुन मेरे भी मन आलो के पराठी खाने का कर रहा है अब बहु को बुलाती हूँ कल्पना अब अपनी बहु को अपनी फर्माईश बताने लगती है दोस्तो कल्पना और उसकी बहु रूही दोनों ही बहुत आलसी थे दोनों ही काम के नाम पर भागते रहते थे सर्दियों का मौसम आ गया था और दोनों के शरीर पर जैसे मानों जंग सा लग गया था और अब कल्पना अपनी बहु से कहती है बहु सर्दिया आ रही है बजार जाये तो ले आयो आलू आलू के पराटे खाने का असली में ज़ातो सर्दियों में आता है सर्दी तो इसी लिया आते कि अच्छा अच्छा खा सके बिल्कुल सही कहा माजी आपने लेकिन वो आलू के पराठे अगर आपके हाँ से बने हो तो सोने पस सुहा गई हो जाए जब से मैं शादी करके आई हूँ आपने बस एक ही बार तो बनाए है आलू के पराठे हाँ तो मेरी बहु तो तू है ना तो तू बना कर खिलाएगी है मैं अच्छा चल मैं इतना कर दूँगी पडोसन सरला को बोल कर आलू मंगवा लूँगी तुझे बजार नहीं जाना पड़ेगा अब तो ठीक है ना मा जी मुझे तो बहुत ठंड लगती है नॉर्मल खाना तो मुझे से बनाया ही नहीं जाता और आप मुझे आलू के पराठे बनाने की बात कर रहे हो नहीं रहने दो सादा खाना ही खा लेंगे एक गैस पर दाल और दूसरे गैस पर चावल दस मिन्ट में तयार मैंने सोचा था कि बहु आएगी तो अच्छा अच्छा बना कर खिलाएगी लेकिन यहां तो बहु अपनी ही साथ से काम करवाना चाहती है अच्छा जी ये लो माजी उल्टा एमोशनल वाल माजी सोचा तो मैंने भी था मेरा ससुराल ससुराल नहीं माईके की तरह होगा जहां मेरी साथ बिल्कुल मेरा ख्याल मा की तरह रखेगी मुझे तो कुछ भी नहीं करना पड़ेगा चल चल अब बहस मत कर जरा सा काम बोला था तो तू बहस करने लग गई रूही जल्दी से खाना बना कर तसली में आग जिलाती है और छट पर रूही आग सेखने लगती है कभी कलपना अपनी बहु को ढूंडते हुए छट पर पहँच जाती है मैं कब से तुझे नीचे ढूंड रही हूँ और तू यहाँ है छट पर क्या कर रही है तू काम नहीं है क्या कोई मा जी आपकी आखे ठीक नहीं है क्या आसमान के साथ आपकी आखों पर भी धूंद जम गई है क्या आपको दिखने ही रहा कि मैं हाथ सेख रही हूँ बहु मुझे साफ साफ दिखाई दे रहे, मेरी आखे बिलकुल ठीक है माजी, जब आपकी आखे बिलकुल ठीक है, तो आप देख क्यों नहीं पा रही हो कि मैं आग में अपने हाँ से करे हूँ बाप रे, इतनी ठंड है, मेरी तो हाथ ही जम गए माजी, मैंने खाना बना दिया है, अब आप बरतन दो लेना बहु तो पागल तो नहीं हो गई है, ठंड में तो अपनी साफ से ते ठंडे पानी से बरतन दोलवाना चाती है ये कोई उम्र नहीं है मेरी मरने वाली, तू मुझे क्यों मारने पर लगी हुई है माजी, मैंने तो पहले ही बहुत काम कर लिया है, आज पूरे दिन आपने कुछ नहीं किया है इतना तो कर ही सकती हो ना, मैं नहीं धो सकती बरतन, मुझे बहुत ठंड लग रही है हाँ तो मैं भी नहीं धो सकती, ठंड बस तुझे ही नहीं मुझे भी लगती है कलपना भी बर्दन धोनी से मना कर देती है कुछ देर बाद कलपना का बेटा पूरब आता है और घर में जब उसे कोई नहीं मिलता तो वो आवाज लगाते हुए छट पर पहुँच जाता है जहां वो अपनी बीवी और मा को आग पर हाथ सेक ले देखता है और बोलता है अरे-अरे क्या बात है आज तो आग जिलाई हुई है वैसे भी ठंड में बाइक चला कर आया हूँ हाथ सेक लेता हूँ थोड़े हाँ बेटा हाथ सेक ले फिर मुझे तुझसे एक काम भी है मुझसे क्या काम है मा? वो क्या है ना पूरा बेटा ठंड में मेरी कामरा कड़ गई है तो मुझसे कोई काम नहीं होगा और बहु की भी सुबा से पेट में बहुत स्यादा दर्द हो रहा है मा जी आप बहु अब ज्यादा मत बोल तुझे ठंड लग गई है चुप चाप से आग सेक और ठीक लग रहा है तो बरतन साफ कर आँ मा जी बड़ा दर्द है पेट में है राम तो पूरा मैं ये कह रही थी खाना तो बन कहा है बस बरतन नहीं दूले तो तु बरतन दो दियो मैं बरतन दो दूँगा लेकिन मेरे आने तक आग न बूच जाए वैसे ही हाथ ठंडे हो गए है अब ठंडे पानी से बरतन दोने है और ठंडे हो जाएंगे फिर से आप आग जला कर ही रखना मैं बरतन दो कर अभी आया कलपना और रोही दोनों मिलकर अब पूरफ से काम करवा लेते हैं कुछ दिनों के बाद कलपना की दूर के पहन रेखा अपनी बेटी मयन के साथ आती है और कलपना दिदी कैसी हो तबे तो ठीक रहती है ना आपकी मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ लेकिन अचानक से यहां कैसे आना हो गया मेरे पास तो नंबर भी नहीं है तुम्हरा बांगा था किसी से लेकिन उसने दिया ही नहीं इसलिए बात भी नहीं हो पाती मेरी अरे कोई बात नहीं दीदी, अब तो मैं खुद ही आ गई हूँ न, अब कर लेना बात, वो क्या है न, कि मेरे बेटे की पढ़ाई खतम हो गई है, तो मैंने सोचा क्यों न, अब हम मा बेटे यहां आ जाएं मेरे घर कैसे पता चला तुमें, तुम तो पहले तो कभी आई नहीं घर पता करना कौन सी बड़ी बात है, तुम्हारी मा और मेरी ताई जी से पूछा मैंने, तो उन्होंने बता दिया, और देखो, मैं यहां आ गई आपसे मिलने चलो, ये तो बहुत अच्छी बात है कल पने तो रेंट अपनी बहु के गमरे में जाती है बहु घर पर महमान आये हैं, जा जाकर उनके लिए चाय बना दे क्या, सर्दियों में भी इन लोगों को हमारे ही घर आना था क्या माजी, मैं नहीं बना रही कुछ अपने महमानों को आप खुद ही बना के खिला लीजेगा मैं क्यों इतनी सर्दि में परिशान हो बहु ऐसे थोड़ी अच्छा लगता है बाहर महमान बैठे हैं और तू चाय बनाने से मना कर दे ठंड तो सब के लिए ही बराबर है न चल बहु इतना भी मू मत बना माजी, आपको पता है न हम दोनों सर्दियों में महाल सी हो जाते हैं घर के काम तो हमसे होते नहीं है और आप सर्दियों में घराए महमान की खातिरदारी की बात करे हो नहीं माजी, मुझसे नहीं हो पाएगा होगा तो मुझसे भी नहीं लेकिन इज़त की बात भी तो है न बहू अब तो खुद बता हम किसी के घर जाए और हमें कोई चाय पानी भी ना पूछे तो हमें कैसा लगेगा माजी, आप तो जूट बोलने में एक्सपर्ट हो न, तो यहां भी कुछ बहाना बना दो कह दो, रासन खतम है या गैस, या कोई और बहाना कल्पना के बोलने पर भी रूही कुछ नहीं करती और दोनों सास बहु बाहर जाकर सबके साथ बैठ जाती है तब ही कल्पना सबसे कहती है पता है, जब हम छोटे देना तो रेखा ही सबसे अच्छी चाय बनाती थी क्या? मोसी जी, अब चाय अच्छी बनाते हो हाँ, बना लेती हूँ लेकिन इतनी भी कोई खास नहीं वहू क्या रेखा? क्यों इतना जूट बोल रही है बहुत जानती नहीं है रेखा को अरे, हर चीज बहुत अच्छी बनाती है मुझे तो पुराने दिनों की याद आगी वो चाय आय है सोच कर ये अच्छा लग रहा है मा जी, जब सोच कर ही इतनी खुशी हो रही है, तो सोचो जब मुझे चाय बना कर लाईए तब कितनी खुशी होगी, वाँ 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 मुझे जी, अब तुम मीरा भी मन कर रहा है अपकी हाथ की चाय पीने का अब जाओ आप हमारे ले चाय बना दो हमें भी आपकी हाथ की चाय पीनी है कल्पना और रोही दोनों मिलकर रेखा को ही फोर्स करते हैं कि वो चाय बनाए और रेखा के चाय बनाने के बाद रेखा से ही खाना भी बनवाते है बहुत अच्छा खाना बनाया था रेखा ने रेखा इतने दिनों बाद आई है यहाँ आप मैती जल्दी नहीं जाने दोंगी तुझे इस बार की सरदे तुझे हमारे साथी बितानी होगी कलपना और रोही दोनों ही बहुत ज़ादा आलसी थे और उन दोनों के लिए तो रेखा मानू किसी चमतकार से कम नहीं थे आप दोनों साथ बहु बहुत अराम से बैट पर सोते रहते और सारा काम रेखा करती कुछ दिनों के बाद सब लोग साथ में बैट कर बाते कर रहे थे और कब साथ निभाओगी साथिया फिर से देख रहे थे अर वो रहम को बहुत पसंद आते है और एपिसोड खत्म होता है तो कल परा ला कहती है इस सरदी में गरम गरम आलू के पराठे खाने का मन कर रहे रेखा वो तो अलू के पराठे कुछ अलग बनाती थी नहाएज वहीवाले आलू के पराठे बना दियो लेकिन दिदी उसके लिए लाल वाले आलू चाहिए होते हैं न हाँ तो इसमें कौन सी बड़ी बात है मैं खेना ये ले आएगा बजार से आलू मैं सोच रही थी आज हम चले जाते हैं अपने गार इतने दिन हो गए हैं आये हुए अब हमें जाना चाहिए कब तक हम यहीं रुके रहेंगे बिल्कुल नहीं मौजी जी आप तो जाने की सोचना भी मत अरे मेरा मतलब है आपके आने के बाद ही तो घर घर लगने लगा है और आप भी जाने की बात करोगी तो कैसे चलेगा कुछ दिन और रुक जाओ रुहे और कल्पना ब्रेखा और उसके बेटे से ही काम करवा रहे थे मयंग बाजार से आलू लाता है और रसोई मेरे अपनी मा को देनी जाता है मा आपने तो कहा था कि महमान बन कर जाएंगे तो बिफस्तर पे खाना मिलेगा सारी facility मिलेगी सर्दी अच्छे से कर जाएगी लेकिन यहां तो उल्टा हो रहा है यहां तो हमें ही काम करना पर रहा है और उपर से सर्दियों में सारा काम हमसे ही करवा रहे हैं लोग वही तो यह तो मैंने भी नहीं सोचा था एक काम करते हैं आज ही निकल जाते हैं मैं कोई बहाना बना दूँगी और फोन करके बोल दूँगी कि हम चले गए हैं रेखा और मयंग चुप चुप वहां से चले जाते हैं सर्दियों में घर आए महमान से रोही और कल्पना को बहुत वाइदा तो होता था लेकिन अब रोही और कल्पना में काम को लेकर फिर से महायुद शुरू हो जाता है जिसमें पूरब भी पिस्ता है निम्मी एक बहुत ही सुन्दलेटकी थी पर वो बहुत ही नक्चड़ी भी थी छोटी छोटी बात पर मुह बनाना उसकी पुरानी आदर थी साथ ही उसमें एक और कमी थी और वो ये कि उसकी नाक सिधिना होकर जरा टेड़ी थी जिसके चलते अकसर ही लोग उसका मजाग बनाया करते एक दिन नाश्ते की समें निम्मी के माा किरन उसे आवाज देदी है निम्मी बेटा आदा नाश्ता कर ले कॉलेज नहीं जाना क्या तुझे जाना है माँ आ रही हूं हम्म आद़ जल्दी कर ले नाश्ता हम्म…. क्या बनाया है बटा घीया की सबजी और पराठे즈 मेरी नाख तेडी ने मा की बात सुनकर मिं मिं जल्दी से नाश्ता करती है और पर अपने उसी दिर मिं कॉलेज जाती है जहां उसे उसकी दोस्त राम्या मिलती है राम्या न्मी को देखकर कहती है औइख करते हैं वे सबसÁ मजाक कर रहे थैंध यार कर रहे दृट मज़त हैं वायजल इससे देखो बस अपने हैं अपने वीचार देता है इस परいる इस पर इतना कहकर निमी गुसे में आगे आगे चलने लगती है और रामिया उसे मनाने उसकी पीछे चलकर उसे आवाज देती है पर निमी उसकी कोई बात नहीं सुनती और चुप चाप जाकर क्लास में बैठ जाती है ऐसे ही वक्त गुजरता है निमी और रामिया की common friend शिविका की शादी आती है और दोनों सहेलिया अच्छे से ready होकर श्यादी में जाती है तब ही निमी की नजर एक बहुत ही सुन्दर कमल नाम के लड़के पर जाती है और उसे देख कर निमी कहती है यार रामिया वो देख कितना handsome लड़का है हम, कहां पर है? वो देख, वहाँ वो वाला हम, ये तो शीविगा कब आई है? सगब आई है क्या? मैंने तो नहीं देखा कभी अरे नहीं, बस मुझ बोला भाई है और कुछ नहीं हम, अभी तो कहूं, मैंने नहीं देखा येर मुझे तो पहली नजर में ये भाग गया है कोई नहीं तसल्ले रख, बात करवा देंगे जाए काम कर उसके पास जा और थोड़ी बात करने के कोशिश कर वो देख वो, फूट सेक्शन के तरफ जा रहा है हम, सही कह रही है, रुक में ज़र ट्राय करती हो इतना कहकर निमी कमल के पीछे-पीछे फूट सेक्शन की तरफ जाती है और कमल के ठीक पास जाकर जूटा फिसलने का नाटक करती है और कमल उसे अपनी बाहों में थाम कर बचा लेता है निमी बड़ ही प्यार से कमल की तरफ देख कर कहती है थैंक्यू आपने मुझे गिरने से बचा लिया नो नो इस ओके वदद करनी तो पुरानी आदत है मेरी इतना कहकर निमी वहां से जाने लगती है तब ही कमल उसे पीछे से आवाज देकर रोपता है और निमी मन ही मन खुशी से सोचती है ओव वाः, ये तो पहली बार में ही शिकार हो गया मुझे लगा था, एक दो बार आगी पीछे आना पड़ेगा मुझे पक्का पता है, अब ये मेरा नमबर मांगेगा जी, कहिए, क्या हुआ जी, जरभा पास आये, कुछ क्या ना था जी कहिए क्या हुआ क्या कहना है आपको जी मैं कहना चाला था कि वो जी कहिए ना इतना सोच के रहे हैं जी मैं क्या रहा था कि आपकी नाक टेरी है मैंने आज तक ऐसी टेरी नाक वाली लरकी नहीं देखी क्या मैं एक बार आपकी नाक को छू सकता हूँ कहीं माइकल जैक्सन के तर आप भी नकली नाक लागे तो नहीं घुमरी क्या बकवास कर रहे हो मेरी असली नाक है और मेरी नाक की बनावटी ही तेड़ी है वा यार मज़ा आ गया साथ अजुवों के बाद आठवा अजुवा देख रहा हूं मैं साथी में आना सफ़ा लोग है मेरा तो कर लिया अपने बेतु की बाते यह और कुछ कहना है अरे कहना तो यही था बस अब और क्या कहूँ पर एक बात है आप इस टेड़ी नाक के साथ भी बहुत खुबसुरत लग रही हो चहरा आपका कुछ अलगी है कमर की बात पर बुरा सा मूँ बना कर नेमी वापस रामिया के पास जाती है और रामिया उससे बोलती है इतना कहकर नेमी गुस्ते में शिविका की शादी की पार्टी छोड़ कर वहाँ से वापस अपने घर आ दी है वक गुजरता है एक शाम जब नेमी बाजार से घर आ रही थी तब ही एक स्कूटी वाला लड़का उसे टकर मार देता है और नेमी रोड पर गिर जाती है और वो लड़का कोई और नहीं बलकि कमल था कमल जल्दी से नेमी के पास आकर कहता है अरे टेरी नाक वाली मैटम आप तुम क्यों छेड रही हो नाक तो मुझे भगवान ने टेरी दिया तुम क्यों मेरी टेरी करने में लगे हो अरे यार मैंने जान बुझ के थोड़ी न किया है तुम पताने काँ से मेरी स्कूटी के आगे आ गई इतना कहकर कमल निमी को अपनी बाहों में उठाता है और उसे स्कूर्टी पर बठा लिता है और फिर कमल निमी को डॉक्टर के पास तक ले कर जाता है और उसकी चोट पर पट्टी करवाता है इसी बीच दोनों में दोसी होती है और बातों बातों में नंबर एक्सचेंज भी होती है कुछ देर बाद कमल निमी को उसके घर छोड़ता है ऐसे ही दोनों की बाती और मुलाकाती शुरू होती है एक शाम कमल निमी को मिलने बुलाता है निमी जल्दी से रड़ी होकर कमल की बताई जगह पर आती है कमल उसे देखकर बस देखतार है जाता है साथ ही वो निमी का हाथ अपने हाथों में थाम कर कहता है निमी देखो, मैं जानता हूँ मैंने जाने अन्जाने में कई बार तुम्हारी नाक का मजाग बनाया है लेकिन सच कहता हूँ, तुम जैसी भी हो बहुत खूपसूरत हो मुझे तुम्हारे साथ रहना, तुम्हारे साथ बाते करना बहुत अच्छा लगता है अगर तुम्हें कभी मेरे किसी भी बात से हट हुआ है तो मैं उसके लिए sorry बोलता हूँ अगर बात तेडी नाक का मजाग बनाने की है तो तुम पहले नहीं हो जिसने ये किया है मुझे हर दिन ना जाने कितने लोग की बाते सुनने पड़ती है पर अब नहीं सुनी होगी मैंने तुम्हारी नाक को ठीक करने का जरिया तलास लिया है हम करनी डॉक्टर के पास जाएंगे और तुम्हारी नाक की बड़ी हुई जो हड़ी है उसे ठीक करवाएंगे जिस वज़े से तुम्हारी नाक टेरी लगती है और तुम पहले ही नहीं हो जिसकी नाक ऐसी है मैंने काफी सलच किया है कि काफी लोग ऐसे प्रॉब्लम से जूचते है ओ कमल तुम कितने अच्चे हो सच में मुझे लगा जो तुमने मेरे बारे में इतना अच्छा सोचा कमल की ये बात सुनकर निमी के आँखे नम हो जाती है और उसे ये एहसास होता है कि उसे सच में कमल के रूप में एक सच्चा जीवन साथी मिला है और जिसके बाद वो प्यार से कमल को जोर से गले लगा लेती है और आखों से आसू बहाने लगती है और अगले दिन कमल उसे बहुत बड़े और अच्छे डॉक्टर के पास ले कर जाता है। डॉक्टर निमी की नाख का टेस्ट करते हैं और एक्सरे करते हैं जिसके बाद वो ओप्रेशन की डेट देते हैं। कुछ टाइन बाद निमी और कमल एक्सरे को डेट करते हैं और ओप्रेशन का दिन आता है। और निमी की आख का ओप्रेशन हो जाता है। और ओप्रेशन के बाद जब उसकी नाख की पटे खुलती है तो निमी की नाख एकडम सीधी थी। और जिसे देखकर कमल भी और निमी भी बहुत खुश होते हैं। जिसके बाद निमी कहीं भी जाती तो कोई उसके नाक का मजाक नहीं बनाता। जिसके बाद निमी और कमल अपने अपने प्यार का इजहार अपने घरवालों के सामनी करते हैं। और निमी की खुबसूरती और कमल की समझदारी देखकर दोनों घर वाली शादी के लिए हाँ भर देते हैं, जिसके बाद उनकी शादी का दिन आता है, और निमी और कमल की बड़ी धूमधाम से शादी होती है. शादी के बाद कोई निमी को तीडी नाक वाली कहकर नहीं चड़ाता और वो दोनों अपनी जिंदगी खुशाल नुमा तरीके से गुजाते हैं सुमित्र देवी सोफे पर बैठी हुई अपनी बहु जागरती से कहती है बहु अरे खाना कब तक बनेगा बिरबल की खिचडी बना रही है क्या मा जी आपको न बैठे बैठे परवचनी देना आता है अपनी बुड़ी हट्डियों को थोड़ी तकलीफ दे लिया करो वर्ना पड़े पड़े जंग खा जाएंगी अरे तु अपनी मा की हट्डियों के बारे में सोच मेरे बारे में नहीं तभी जागरती का पती अरहान ओफिस से घर आ जाता है और बहुत ही खुशी और उत्सा के साथ बोलता है मा आज मैं बहुत खुश हूँ क्यों जी ऐसा भी क्या हो गया कई मा जी को पागल खाने तो नहीं भेज रहे आप डायन कहीं की पागल खाने जाए तेरे माई के वाले और तू अरे क्या चुप रहोगी तुम दोनों सारा दिन बस लड़ती ही रहती हो और कोई काम नहीं है क्या आप लोगों के पास बहुत सारे हैं खेर छोड़ो खुशी की बात ये है कि मेरी कंपनी ने मेरी अच्छी परफोर्मेंस को देखते हुए मुझे कार गिफ्ट करी है कार मिली है कोई तोप नहीं और हाँ आपको तो चलानी तक नहीं आती पता चला निकले थे ओफिस के लिए और पहुच गए होस्पिटल के बेड़ पर अरे रे अरे कैसी कुलक्षिनी जैसी बाते करती है तू होस्पिटल जाए तेरा भाई समझी अरे माजी आप तो चुपी रहो बला आपका हर बात में बोलना बहुत सरूरी है क्या जब देखो मेरे माईके वालों को ही कोस्ती रहती हो अपनों को कोस्लो ना अपनी जवान सम्हाल कर बात कर कल्मुही हाई मैं अकेली नन्नी सी जान क्या क्या संभालू अपनी इस पागल सास को या उसके लल्लू बेटे को क्या बोला तुमने मैं लल्लू हूँ और क्या लल्लू ही तो हो कुछ आता तो है नहीं तुमें जब देखो बस यही सब करते रहते हो बड़े तो हो गए लेकिन अभी बिमा के पल्लू से ही बंदे हो क्यारी तुझे जलन हो रही है क्या हम मा बेटे का प्यार देखकर नहीं नहीं मुझे कोई जलन नहीं है तुम मा बेटो से मुझे तो बस तरस आता है कि मेरी शादी एक लल्ले से हो गई चोटे से दोनों सास बहु में आये दिन ऐसे ही नोग जोग होती रहती थी एक रात जब जगरिती टीवी देख रही होती है तभी वहां उसकी सास आती है और उसकी हाथ से टीवी का रेमोट छीनते हुए बोलती है क्यों री खाना तेरा बाप बनाएगा क्या आकर मा जी आपके दिक्कत क्या है मुझे ये बता दो आज आप अरे कुछ भी बोलना हो कहना हो तो मुझे कहो न मैं खड़े हुना आपके सामने जब देखो कभी मेरी मा को बोलती हो कभी मेरे भाई को बोलती हो कभी मेरे पापा को बोलती हो अरे कोसने का ठेका लिया आए क्या आपने अरे जा यहां से मुझे अपना फेवरेक सीरियल देखना है मैं नहीं जाओंगी कहीं सब्सक्राइब पहले यहां आई थी, मैंने मूवी देखने शुरू करी थी और जब तक मेरी मूवी खतम नहीं हो जाती न मैं टस से मस नहीं होंगी यहां दोनों रिमोट को लेकर एक दूसरे के साथ छीना जप्टी करने लगती है और करते करते रिमोट जोर से टीवी पर जा लगता है जिससे टीवी टूट जाता है तभी सुमित्रा देवी अपनी बहु से बोलती है आरे वैसिया कहीं की खा खा कर सांड होती जा रही है अरे टीवी तोड़ दिया तुने मेरा इनी हातों से रिमोट चीना था ना तुने आस जैसे टीवी तोड़ा है तुने वैसे ही तेरा हाथ तोड़ दूगी अम्मा जी टीवी मैंने आखेले नहीं तोड़ा आप भी शामिल थी इसमें और आप ऐसे नहीं मालोगी न रुको अभी बताती हूँ मैं आपको अब बोलो बोलो थी मेरी गलती सारी बोलो कुछ दिन यूहीं बीथ जाते हैं और एक दिन सुमित्रा देवी पासार से सबजी लाकर अपने घर के दर्वाजे के भाहर खड़ी होकर 15 मिनट से डोर बेल बजा रही होती है लेकिन उसकी बहू अंदर फोन में हेड़फोन लगाए जाड़ू लगा रही होती है जिससे उसको डोर बैल सुनाई नहीं देती और बाहर खड़े खड़े सुमित्रा देवी का गुसा साथवे आसमान पर पहुच जाता है थोड़ी देर बाद जब उसकी बहू घर का दर्वाजा खोलती है तो गुसे से उसकी सास सबजी से भरा हुआ थैला अपनी बहू के उपर पलट देती है और बोलती है क्या अरी भैसिया अरे अंदर कौन सा पार्ट पड़ रही थी जो तुझे दर्वाजा खोलने में इतना समय लग गया माजी वो कान में हेड़फोन लगा रहे खाता इसलिए कुछ पता नहीं चला मुझे सारी अरी ना स्पिटी शरम तो आती नहीं तुझे अरी बहुत लापरवा हो गई है कुलक्षणी गहीं की माजी आपका बहुत जादा ही हो रहा है आजकल मैं कहा रही हूँ आपसे अरी तूने जो किया क्या वो सही था दोनों सास बहु मन में ही एक दूसरे को बुरा भला कहते हुए वहां से चली जाती है मगर उन दोनों के इस युद्ध में कोई परिवर्तन नहीं आता वो आए दिन यूहीं एक दूसरे से लड़ा करती अरहान परिशान होकर उनको एक करने की एक तक्कीब सोचता है एक दिन दोनों सास बहु एक दूसरे से नराज होकर अपने अपने कमरे में बैठी होती है तभी उनके पडोस वाली नेहा आंटी एक थेला लिये उनके पास आती है और वो पहले जागरती के कमरे में जाती है और उससे बोलती है जागरती पुत्तर की कर रही है कुछ नहीं आंटी जी आईए ना बैठीए आ देख मैं तेरे ले की लेकी आईए हार वाओ किता सुन्दर हार है पर आंटी जी आप ये हार मुझे क्यों दे रहे हो और नेहा पुत्तर इहार ना तेरी सासने पिजवाया है तेरे वास्ते कैंदी सी कि मेरी बहुता मेरा हदों वद्ध खयाल रख दिये नाले कर दियां सारी जिम्मेदारियां बड़े त्यानल संबाल दिये ता उस देले एक छोटा जतोफा ओ आप देंची शर्मा रही सी इस आप देने के बाद नेहा अंटी आप उसकी सास के कमरे में जाती है और उससे बोलती है अरे सुमित्रा आविक तेरी बहुने तेरे वास्ते किन्हा सोना हार पीज़ आये क्या रही सी कि मेरी माजीता मिन्नू इनना प्यार कर दिये ना कि मेरी सगीमा देनालो वद्ध ये फिरी सासु मानों देदियो नावले क्या रही सी कि मैं अपनी साशु मानों बहुत प्यार कर दिया इतना बोलकर नेहा आंटी वहां سے चली जाती है और दोनों सास बहु के आँखों में आँषु आ जाते है जिसके बाद दोनों को अपनी अपनी गलती का एहसास होता है तब ही जागृती भागती हुई अपनी सास के कमरे में जाती है और उसे गले लगा कर बोलती है मा जी मुझे माफ कर दीजिए मैंने हमेशा आपका अनादर किया आपसे बत्तमीजी से बेश आई प्लीज मैं अपने हर गलती के लिए आपसे माफ ही माँगती हूँ मुझे माफ कर दीजिए बहू गलती मेरी भी है मैं हमेशा से तुझे और तेरे घरवालों को कोसती रहती थी ताने देती रहती थी मुझे माफ कर दे बहू तभी वहां अरहान आ जाता है और इस खुबसूरत से पल को अपने फोन में कैपचर करके बोलता है तो आखिरकार मेरा प्लैन काम करें गया चलो मुझे इस बात की खुशी तो है कि मेरे चिडिया गर में अब इनसान भी दिखेंगे जी किस प्लैन की बात करें हैं अब? इतना सब होने के बाद अरहान उन्हें सारी बात बताता है कि किस तरह उसने नेहा आंटी के साथ मिलकर ये सारा प्लैन बनाया जिसके बाद तीनों मिलकर जोर जोर से हसने लगते हैं और दोनों सास बहु मिलकर अब घर का सारा काम करती हैं और एक दूसरे की प्यारी प्यारी नोग जोग को वो नजर अंदास करके उस पर हसित टोली करने लगती हैं जिसके बाद वो सभी लोग मिलकर एक साथ खुशी-खुशी रहने लगते हैं